जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक फिगर देने वाला हूँ, नंबर देने वाला हूँ, डिजिट देने वाला हूँ कि जिसके ज़रिए आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति हो सकती है। और इन नंबरों के साथ में कुछ एक नंबर इस तरह के भी हैं कि जब आपको इस तरह के पैसों की धन की प्राप्ति हो तो आप अपने विवेक बुद्धि से उस धन का उपयोग करें कि जिससे वो पैसा आपके पास हमेशा बना रहे। कई केसों में ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति जब कोई उपाय करता है, जब कोई तंत्र मंत्र टोना टोटका या ऐसी कोई चीज़ करता है तो उस व्यक्ति को एकाएक धन लाभ हो जाता है या कहीं ना कहीं से उसका बड़ा काम बन जाता है और उसके बाद तुरंत ही उस व्यक्ति का नुकसान होने लग जाता है या आया हुआ पैसा चला जाता है। कई एक केसों में ऐसा देखा गया है और ऐसा होने का मूल कारण ये होता है कि जब ये आकस्मिक धन या आकस्मिक पैसा आपको मिलता है तो इसके साथ साथ कई लोगों की हाय बद्दुआ भी आपके साथ साथ में चलने लग जाती है और साथ ही साथ में आपकी जो विवेक बुद्धि है वो भी उतनी तीव्र गति से और उतने अच्छे तरह से काम नहीं करती है कि व्यक्ति उस पैसे को संभाल पाए। तो इसके लिए बहुत आवश्यक है कि जब भी आप कभी भी जीवन में सफलता को प्राप्त करें तो आप हमेशा अपनी विवेक बुद्धि का प्रयोग करें और उस विवेक बुद्धि के प्रयोग के लिए आपको कोई ना कोई ऐसा उपाय करना चाहिए कि जिससे गुरु प्रसन्न हो। जी हाँ दोस्तों, यदि गुरु आप पर प्रसन्न रहेंगे तो आप कभी भी कोई भी गलत निर्णय नहीं लेंगे, हमेशा आप सही निर्णय लेंगे। और जब व्यक्ति उसके पास धन आने के बाद में यदि सही निर्णय लेने लग जाता है तो उस पैसे से फिर उसका पैसा बढ़ने लग जाता है। ऐसा नहीं होता कि फिर उसके पैसे में कटौती होने लग जाए या घटने लग जाए। लेकिन यदि व्यक्ति विवेक बुद्धि का उपयोग नहीं करता है तो अचानक धन आने के बाद में व्यक्ति को बुरी संगत लग जाती है, गलत रास्तों पे चढ़ जाता है और ये जो आया हुआ पैसा है वो इस तरह से कहीं ना कहीं निकल जाता है। तो आज मैं आपको जो नंबर देने वाला हूँ उन नंबर्स में वो सारी विशेषताएं हैं कि जो आपको एकाएक धन प्रदान करेंगी, साथ ही साथ आपकी विवेक बुद्धि को प्रबल करेंगी कि जिससे आप जो कोई भी काम करें वो काम में आपको सफलता मिले। और साथ ही साथ ऐसा नंबर भी मैं आपको प्रदान करूंगा कि जिसके वजह से आप इस पैसे को इस तरह से इन्वेस्ट कर सके, ऐसी जगह पर लगा सकें कि वो पैसा दिन दुगना रात चौगुना बढ़ करके आपको मिले।
तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र मंत्र टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत, त्यौहार, पूजा विधि इत्यादि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी तरह की जानकारी इसी चैनल के माध्यम से आपको देते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ वो अंक कि जिस अंक के जरिए आपको एकाएक धन की भी प्राप्ति होगी, उस धन को आप सही जगह पे अपनी विवेक बुद्धि का उपयोग करके लगा पाएंगे कि जिससे आपका धन दिन दुगना रात चौगुना बढ़ सके। जी हाँ दोस्तों, एकाएक धन प्राप्ति का जो नंबर है, जो ग्रह है, वो है राहु और उससे संबंधित अंक है चार। तो आपको चार के अंक का इस्तेमाल करना चाहिए। व्यक्ति को यदि अचानक धन की कामना है, यदि वो व्यक्ति ऐसी जगह पर काम करता है कि जहाँ पर वो शेयर बाज़ार में काम करता है या ऐसी किसी जगह पे काम करता है कि जहाँ पर पैसा एक का एक उसका एक का दस हो सकता है, तो उसको हमेशा ऐसे व्यक्ति को राहु की उपासना करनी चाहिए और चार के अंक को हमेशा अपने साथ में रखना चाहिए। तो पहला जो अंक है वो चार का अंक है। इस अंक को आपके अपने पास में रखने से हमेशा ऐसे योग बनते रहेंगे कि आपके पास में एकाएक धन आने लग जाए। साथ ही साथ तीन का जो अंक है, जो गुरु का अंक है, गुरु का अंक आपको विवेक बुद्धि प्रदान करता है। आपका जो भी आप पैसा कमाएंगे उसको आप गलत जगह पर न ले जाएं, ये हमेशा आपके अंदर से आपको प्रेरणा देता रहेगा। ऐसा होने से आपके पास में जो ये पैसा आया है एकाएक, चाहे ये कहीं से आया है, किसी भी माध्यम से आपके पास में आया है, लेकिन ये पैसा गलत जगह पर व्यर्थ नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके साथ आप नौ का अंक और जोड़ लें। नौ के अंक को जोड़ने से क्या होगा, एक तो ये जो नौ का अंक है इसमें सारे ही अंकों को, अंकों की विशेषता लिया हुआ ये अंक है, सभी अंकों की विशेषता इस अंक में है। साथ ही साथ ये अंक आपको इस तरह से मदद करेगा कि आप कहीं पर भी ज़मीन, मकान, दुकान कहीं पर भी यदि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके जो योग हैं, जो ग्रह हैं, उसको प्रबल बना देगा। तो कहने का तात्पर्य है कि आपको एकाएक धन की भी प्राप्ति होगी, साथ ही साथ आप अपनी विवेक बुद्धि से इस पैसे को कहीं गलत जगह पर भी नहीं लगाएंगे, व्यर्थ खर्च नहीं करेंगे और तीसरे अंक की मदद से आप इस पैसे को बहुत ही सही जगह पर इन्वेस्ट करेंगे कि जिससे ये पैसा आपको दिन दुगना रात चौगुना होकर के वापस होकर के मिले। जी हाँ दोस्तों, तो जो आपको नंबर है वो मैं नंबर आपको बता देता हूँ। ये नंबर आपको कहाँ पर लिखना है, इस नंबर को आप कोई सफ़ेद कागज़ पर लाल स्याही से लिख लें और लिख करके आप अपने पास में रख लें इस नंबर को। वैसे तो इस नंबर का जो तीन का अंक है उसको आपको पीले स्याही से लिखना चाहिए, लेकिन यदि नहीं है, आप पूरे ही लाल स्याही से लिख देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जो लाल रंग होता है ये शुभता का प्रतीक होता है, तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन यदि आप चाहें तो जो तीन का अंक है उसको आप पीले रंग की स्याही से लिखें, हल्दी से लिख लें तो ये पीले रंग का हो जाएगा। बाकी के अंकों को आप लाल रंग से लिख सकते हैं और इसको आप अपने पास में रखें, हमेशा पर्स में रख लें, जहाँ कहीं भी आपकी ऑफिस है वहाँ पर रख लें। ऐसी जगह पे आप रख सकते हैं कि जहाँ से लोगों को दिखाई दे और आपके पास में भी रहे। इस तरह से आप इसको लिख करके रख सकते हैं। यदि आप इसको लगातार मन ही मन बोलते रहेंगे तो ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रहेगा, काफ़ी असरदार रहेगा। और मैंने सारे ही अंकों की आपको विशेषता बता दी है, तो इसकी विशेषता याद करते हुए इसको आप कभी भी इसको लगातार बोलें तो इसकी अंकों की विशेषता हमेशा याद करते रहें। तो जो नंबर है वो मैं आपको बता देता हूँ। नंबर है फोर फोर थ्री नाइन। चार के अंक को दो दफ़े लिखना है आपको, तीन लिखना है और नौ लिखना है। कहीं पर भी कोई भी जगह छोड़नी नहीं है, एक ही साथ आपको नंबर को लिख लेना है। किसी भी सफ़ेद कागज़ में लिखे, लेकिन उसमें कोई दाग धब्बा लीटी ना हो, इस तरह से लिखें। लिखने के बाद में नंबर मुड़े नहीं, टेढ़ा ना हो, फटे ना हो, इसका ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।